नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UP EXAM JUNCTION में। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं UP POLICE में जो assistant operator और head operator की भर्ती निकली है, उसमें दो टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे कि अभी तक जो फॉर्म है वो कितने पड़ गए हैं, ऑनलाइन फॉर्म कितने पड़ गए हैं और एग्ज़ाम कब होगा। इन दो जो मुद्दे हैं उस पे हम लोग आज बात करने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। तो आगे वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कितने फॉर्म पड़े हैं अब तक, ठीक है। अभी जो आपका head operator है उसमें अस्सी हज़ार फॉर्म पड़ चुके हैं, ठीक है। अस्सी हज़ार फॉर्म पड़ चुके हैं। अभी जो एग्ज़ाम फ़ीस की जो डेट है वो थोड़ी बढ़ गई है, तो अभी इसमें थोड़े बहुत फॉर्म और ऐड हो सकते हैं, ठीक है। और assistant operator के आपके तीन लाख पचास हज़ार फॉर्म पड़ चुके हैं और वर्कशॉप जो ऑपरेटर हैं उसके आपके अड़सठ हज़ार फॉर्म अभी तक पड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसके बाद हम देख लेते हैं कि इसका syllabus क्या रहेगा, ठीक है। इसका जो आपका ये एग्ज़ाम है इसका syllabus क्या रहेगा। इस देखिए syllabus में सबसे पहले ये जो है ऑनलाइन परीक्षा होगी, ऑनलाइन लिखित, लिखित परीक्षा होगी, कंप्यूटर बेस्ड होगी, ठीक है। और चार सौ अंकों की टोटल परीक्षा होगी, ठीक है। चार सौ अंकों की टोटल परीक्षा होगी, जिसमें समान हिंदी और दूसरा विज्ञान या और समान विज्ञान, जीके और साइंस एक में पूछा जाएगा सौ नंबर का, और तीसरा है मैथ, ठीक है, मैथ पूछी जाएगी, और चौथा है आपका रीजनिंग। ये सौ सौ नंबर के चार सौ नंबर के टोटल आपका पेपर होगा, ठीक है। और इसमें एक कंडीशन है, ये आपका पेपर जो है ढाई घंटे का होगा, ठीक है। और इसमें कंडीशन है आप आ, किसी भी आप पचास परसेंट आपको मिनिमम इंडिविजुअल कट ऑफ लानी पड़ेगी। जैसे बैंक में होता है कि आपको मिनिमम कट ऑफ पार करनी पड़ती है, तो इसी तरह इसमें होगा कि आपको मिनिमम, ठीक है, सौ अंक है तो आपको पचास नंबर हर एक सेक्शनल कट ऑफ लानी होगी। जैसे अगर आप हिंदी में उनचास नंबर ले आए और टोटल में आपके बहुत ज़्यादा कट ऑफ से ज़्यादा नंबर हैं, फिर भी आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए कि आपको पचास से ऊपर सब में नंबर लेके आएँ, ठीक है। इससे आपकी कट ऑफ भी आसानी से क्लियर हो जाएगी और आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। इसके लिए पढ़ाई कैसे की जाए आगे इसके बारे में हम वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे देखते हैं एग्ज़ाम कब होगा। एग्ज़ाम देखो, एग्ज़ाम की जो डेट आ रही है वो मई एंड से जून तक आ रही है, ठीक है। मई एंड से जून तक एग्ज़ाम डेट आ रही है और इस तरह से आपके पास बहुत कम टाइम अभी बचा हुआ है, ठीक है। मार्च समझ लो निकल गया है तो आपके पास अप्रैल और मई दो महीने का समय बचा हुआ है। अगर आप अच्छे से तैयारी करेंगे तो इसमें कट ऑफ थोड़ा कम जाएगी क्योंकि इसमें सेक्शनल कट ऑफ भी है, ठीक है। तो इसमें आपका एग्ज़ाम निकलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे क्योंकि इसमें सेक्शनल कट ऑफ है और आपको इससे फ़ायदा मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे की इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।